ये वो गलतियां हैं जो ऑलमोस्ट हर स्टूडेंट अपनी यूपीएससी के प्रिपरेशन में करता ही करता है, बट टॉपर वही बनता है जो जल्दी से ये गलतियां करके और जल्दी ही सुधार भी लेता है। सबसे बड़ी पहली गलती तो यही है, जब भी आप लोग मान लो नेटफ्लिक्स पे जाते हो या कोई भी प्लेटफॉर्म पर जाते हो जहां पर आप वेब सीरीज, मूवीज बहुत सारी होती हैं, वहां पर आप दो घंटा तो इसी में ही वेस्ट कर देते हो ये सोचने में कि कौन सी वेब सीरीज देखें या पिक्चर देखें। उसमें जब वो पूरा दिन आपका वेस्ट हो जाता है ये सर्च करने में ही, तब एंड में फ्रस्ट्रेशन आती है कि अरे यार कोई भी पिक्चर नहीं देख पाया और टाइम ही वेस्ट हो गया। अब ये समझो कि ये तो आपका एक सिंपल सी पिक्चर की बात थी, पर यहाँ पर तो आपका पूरा करियर दाव पे लगा हुआ है। तो यहाँ पर जब आप मल्टीपल कोचिंग्स के नोट्स को सर्च करने में, रेफर करने में टाइम वेस्ट कर देते हो, उससे अच्छा है देखो कोचिंग के मोर और लेस नोट्स सभी के सिमिलर ही होते हैं, आपको सिर्फ एक कोचिंग पर स्टिक करना है, इसके अलावा कुछ नहीं। चाहे आप Synopsis ज्वाइन करो, चाहे आप shubhra ranjan मैम को ज्वाइन कर लो, चाहे आप राजेश मिश्रा सर को ज्वाइन कर लो, कोई भी PSIR के लिए कोई भी नोट्स ज्वाइन कर लो, मोर और लेस सिमिलर नोट्स रहते हैं। आपको मेन ध्यान देना है अपनी प्रैक्टिस पर। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आप कंसेप्ट्स को इंटरलिंक कर पाओगे और PSIR Optional में वही आपके काम आएगा। PSIR Optional paper 1 और पेपर 2 के कंसेप्ट जिस दिन आप इंटरलिंक करके कर गए, आपको समझ में आ जाएगा आपकी प्रिपरेशन किस लेवल की आपने अचीव कर ली है। दूसरा, थिंकर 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 भर देना। जिन लोगों को ये लगता है कि हम खूब सारे थिंकर भर देंगे और हमारे नंबर बहुत बढ़िया मिल जाएंगे हमें, बिल्कुल गलत लगता है, बकवास आपको जो भी पढ़ा रहा है बंद कर दो। देखो ये पहला आंसर है, इसमें आप देखो ये आंसर कैसा बना हुआ है, जिसमें बहुत सारे थिंकर्स थिंकर्स दिए हुए हैं, एक अच्छा सा इंट्रोडक्शन दिया हुआ है, यहाँ पर एक थिंकर है थॉमस हॉब्स, यहाँ पर Karl Marx as a thinker है, यहाँ पर मैक्स वेबर थिंकर है, रॉबर्ट डाल थिंकर है, खूब सारे थिंकर्स हैं। एक अच्छा आंसर है, ज्यादातर कोचिंग्स में ये सिखाया जाता है, बुरा आंसर नहीं है। बट आपको नहीं लगता कि ये वाला आंसर आपको ज्यादा बेटर पॉइंटर्स देगा? देखो थिंकर्स आपको हमेशा यूज करने चाहिए जो कंसेप्ट आपने जस्टिफाई कर दिया, डेफिनेशन, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, सिग्निफिकेंस बताया, कुछ एग्जाम्पल दिए, क्रिटिसाइज भी किया, जो आपने कंसेप्ट बेसिकली बता दिए हैं उन्हीं कंसेप्ट के जस्टिफिकेशन के लिए आपको थिंकर्स यूज करने हैं कि देखो इन थिंकर्स ने भी ऐसा कहा है, तो आपका आंसर बहुत ही अच्छा बन जाएगा, आपको ब्राउनी पॉइंट्स मिलेंगे डेफिनेटली। अगर आ-, यहाँ पर आपको 5 नंबर मिल रहे होंगे तो यहाँ पर आपको प्लस 1 नंबर तो जरूर मिलेगा। और अगर टोटल आपके 19 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने होते हैं तो 19 प्लस 19 होता है 38, 38 नंबरों का आपका डिफरेंस आ जाता है। यहाँ पर थर्ड पॉइंट आता है आपका एक्सटेंसिव नोट्स। ज्यादातर जब बच्चे नोट्स बनाते हैं तो नोट्स बनाते टाइम ना बहुत एक्सटेंसिवली उसको लिखना शुरू कर देते हैं, वो नहीं करना है। जैसे मान लो अगर आप प्लेटो लिख रहे हो, उसमें आप 2 से 3 शब्द लिखो बस, that's it. और ये शब्द लिखने के बाद खुद से माइंड में एनालाइज करो, उसको याद करने की कोशिश करो कि मैंने क्या पढ़ा था जिसका रेफरेंस हमने ये 2 से 3 शब्द में लिखा हुआ है, तो आपको याद आने लगेगा, वो आपकी मेमोरी में रिटेन हो जाएगा।
हम प्लान नहीं करते हैं, ये हमारी बहुत बड़ी गलती होती है। आपको हर दिन प्लान करना है, और अगर प्लान करते भी हैं ना तो ज़्यादातर स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि हम अगले छः महीने में ये कर लेंगे, अगले आठ महीने में ये टारगेट है हमारा, अगले एक साल का टारगेट हमारा ये है कि यूपीएससी की प्रिपरेशन हम ऐसे करेंगे। नहीं, इनफैक्ट मंथली टारगेट भी नहीं रखना, आपको हर दिन टारगेट करना है। एवरी डे आपको प्लान करना है कि आज आपको क्या-क्या पढ़ना है। नेक्स्ट गलती होती है, आप एक सब्जेक्ट उठाते हैं, जब तक ये सब्जेक्ट कंप्लीट नहीं हो जाएगा तब तक हम रोज ही पढ़ते रहेंगे। अब वो क्या हो जाता है, हमारे लिए बोरिंग हो जाता है। एक ही सब्जेक्ट रोज पढ़ रहे हैं, बोरिंग भी हो गया और कंप्लीट भी नहीं होके दे रहा, तो बाकी की प्रिपरेशन रह जाती है। एंड टाइम पे हमें लगता है कि अरे यार सिर्फ हिस्ट्री और पॉलिटी में ही पूरा हमने टाइम गवा दिया, बाकी अब इकोनॉमी, साइंस, टेक, इन सब के करंट अफेयर्स कौन करेगा। और आजकल तो यूपीएससी ने आपने देख ही लिया है, अभी पेपर देख के आपको समझ में आ गया होगा क्या लेवल आ रहा है। तो इसके लिए आपको चाहे आप दो दो टॉपिक उठाओ, एक सब्जेक्ट के सिर्फ दो टॉपिक्स उठा लो, बट ऐसे ही उसके बाद दूसरा सब्जेक्ट के दो टॉपिक्स उठा लो, तीसरे सब्जेक्ट के और दो टॉपिक्स उठा लो। उससे क्या होगा ना, आपका बोरिंग होगा और प्रिपरेशन आपकी एक लेवल पे बहुत ही बैलेंस्ड होके साथ साथ चलती रहेगी। तो आपको कुछ कुछ सब्जेक्ट्स हर रोज उठाने हैं, हर रोज के कुछ सब्जेक्ट्स ले लो। नेक्स्ट गलती होती है कि आप अपने नोट्स शेयर नहीं करते। हमारा मार्केट इतना ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो गया है ना स्टूडेंट्स में कि स्टूडेंट्स आजकल नोट्स शेयर नहीं करना चाहते, कोई पीयर इवैल्यूएशन नहीं करना चाहते। इन सब चीज़ों को आपको अवॉइड कर देना चाहिए। देखो, चाहे सबके नोट्स सेम होंगे, एक ही रूम में रह रहे होंगे पांच लोग, पांचों के नोट्स सेम होंगे, सेम नोट्स पढ़ रहे हैं, बट यूपीएससी क्लियर करने के लिए देखो अलग-अलग स्किल्स की भी ज़रूरत होती है, सिर्फ नॉलेज से काम नहीं चलता। स्पेशली अगर आप नोट्स वगैरह शेयर करते हो एक दूसरे के साथ, स्पेशली आपको एथिक्स में और एसे में काफ़ी हेल्प हो जाएगा, पेपर में भी हेल्प होगा। और साथ ही आप ये मान के चलो, देखो ये प्रिपरेशन का टाइम ना काफ़ी लंबा रहता है, तो अकेले बहुत लंबे टाइम तक इस प्रिपरेशन में सस्टेन करना भी मुश्किल हो जाता है। इसीलिए थोड़ा पीयर इवैल्यूएशन करो। ये मान के चलो, आप अपने माइंड में बिठाओ कि आप IAS बन चुके हो। अगर आप ये सोच लोगे कि मैं बन गया हूँ तो वैसे ही एक्ट करने लगोगे, और उसमें ये सोच के चलो कि अगर आप अपनी चीज़ ही शेयर नहीं कर रहे, आप कैसे टीम वर्क सीखोगे। ठीक है, आपको सब सब्जेक्ट्स नहीं आते हैं ना, आपको भी हो सकता है कि पांच सब्जेक्ट्स आते होंगे, एक सब्जेक्ट में आप वीक होंगे और दूसरे बंदे को वो आपका वीक एरिया बेटर आता होगा और बाकी जो आपका स्ट्रॉन्ग एरिया वो ना आता हो। तो सब सब्जेक्ट्स को सबको भी नहीं आता, तो टीम वर्क आपको यहाँ पर ही सीख लोगे तो बेटर रहेगा आगे के लिए। नेक्स्ट एक गलती होती है कि हम स्कूल एग्जाम्स की तरह प्रिपेयर नहीं करते हैं। हम क्या करते हैं कि यूपीएससी को बहुत बड़ा एग्जाम मान के चलते हैं और उसको एक जस्ट एन एग्जाम की तरह ट्रीट नहीं करते हैं, जबकि स्कूल लेवल पे हमारी प्रिपरेशन इतनी स्ट्रांग हुआ करती थी जब हम नॉर्मल एग्जाम की तरह उसको डील किया करते थे। हम क्या करते थे, हमारे पेरेंट्स आते थे, ओरल टेस्ट लेते थे हमारे, है ना, वो ओरल टेस्ट दोबारा से ले आओ।
यहाँ पर आपको बेसिकली किताब तभी खोल के देखनी है जब आप कोई चीज़ भूल रहे हो। अगर आप भूल ही नहीं रहे हो तो फिर आपको किताब खोल के देखने की जरूरत नहीं है। ओरली अपने टेस्ट लो, चाहे अपने पेरेंट्स के साथ में, चाहे फ्रेंड्स के साथ में, या जो भी आपके रूममेट्स हैं, कोई भी है, उनके साथ आपको प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। अपने पेरेंट्स से अच्छा कौन कर सकता है, वही तो लेते थे पहले आपके टेस्ट्स, वही ओरल टेस्ट पे वापस आ जाओ। फिर एक गलती होती है जो लोग करते हैं कि अरे दूसरों से कंपेयर नहीं करना चाहिए। बिल्कुल करना चाहिए। अगर आप टॉपर्स से खुद को कंपेयर नहीं कर रहे हो तो इसका मतलब आप बहुत पीछे हो। गलत लोगों से आप कंपेयर मत करो, जो लोग आपके, आपसे बेटर परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, जो लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, जो इधर उधर अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, दस तरीके की कोचिंग में जा रहे हैं, उनसे कंपेयर करने की जरूरत नहीं है। कंपेयर उनसे करो जो आपसे बेटर कर रहे हैं, सो that आपके अंदर भी कुछ बेटर करने की भावना रहेगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप टॉपर्स के साथ खुद को कंपेयर करते हो, आपको समझ में आएगा, उनके आंसर कॉपीज देखो एक बार, जिस दिन आपका आंसर उनकी कॉपीज में लिखे गए आंसर के लेवल का हो गया, समझ लेना आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी है। इनिशियली हो सकता है आपको लगेगा कि अरे यार कितना गंदा आंसर लिख रहे हैं, पर हर एक अच्छा आंसर एक बुरे आंसर से ही स्टार्ट होता है। तो बैड आंसर से शुरू करके आप एक अच्छे आंसर तक जाओ, क्योंकि PSIR Optional में तो देखो यही नीड है, जितना अच्छा आप अपना आंसर करते रहोगे, जितना अच्छे कंसेप्ट्स समझ लोगे, इंटरलिंक बेटर कर लोगे, आप थिंकर्स को सिर्फ एक अपने कंसेप्ट के जस्टिफिकेशन के लिए रख लोगे। Thinker is not about the whole concept और द टॉपिक, थिंकर सिर्फ आपके एक जस्टिफिकेशन के लिए एक छोटा सा पार्ट है, ठीक है, उतना तक ही रखो, आपकी प्रिपरेशन बहुत स्मूथ चलेगी।